हेलो फ्रेंज वेल्कम टू माय चैनल सी तू पटेल टिप्स फॉर वोमेन और फ्रेंज आज के वीडियो में हम बात करेंगे चेहरे के दाग धबों को दूर करने के लिए नारियल का बहुत ही अच्छा प्रयोग जो कि कच्छे नारियल का प्रयोग हम बताने जा रहे हैं फ्रेंज चेहरे पर दाग धबे जो होते हैं उसके कारण चेहरा बिलकुली बेजान नजर आने लगता है और ये कई कारणों से होता है आजकल की लाइफस्टाइल और खान पान की वज़ज़ से भी जो हमारा धूल पलूशन हमारी चेहरे पर पड़ता है और इसके साथ ही कई हम कैमिकल वाले प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हैं जिसकी वज़ज़ से चेहरे पर पिंपल्स हो जाते हैं या कई प्रकार के चेहरे पर काले निशान या दाग धबे दिखाई देने लगते हैं इनको दूर करने का बहुत ही अच्छा हम घरेलू प्रयोग बता रहे हैं यदि आप किसी कैमिकल वाले प्रोडक्ट का यूज़ कर रहे हैं तो पहले तो उसे बंद कर दीजिए क्योंकि इस से आपके चेहरे के जो दाग धबे हैं वो तो दूर नहीं होंगे बलकि और भी ज़्यादा आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है तो फ्रेंस इसके लिए सबसे पहले आप इस तरीके की किसी भी क्रीम साबून या किसी भी फेस्वास का प्रियोग ना करें जिसमें बहुत जाड़ा मात्रा में केमिकल हो आप चाहें तो हरवल या फिर घ wszystkich प्रियोग कर सकते हैं और फ्रेंस जो हम उपाए बताने जा रहे हैं नारियल क तो वो आप प्रयोग कीजिए इस से आपके जो चहरे के दाग धब्बे हैं वो पूरी तरीके से दूर हो जाएंगे और आपके चहरे में एक नया ग्लो आएगा और चहरा चमकने लगेगा तो फ्रेंज कच्चा नारियल आपको प्रयोग करना है कच्चे नारियल को आप ले लीजे और इसका पेस्ट बना कर चहरे पर पूरी तरीके से कबर करते हुए लगा लीजे कुछ ही समय में अगर आप इसका रेगुलरी प्रेयोग करते हैं तो ये आपके जो चेहरे पर काले निशान या ताग धबे हैं या पिमपल्स के निसान है ये किसी भी तरह के कोई भी काला पन है चेहरे पर तो वो सब दूर हो जाएगा और आपका चेहरे एक दम साफ सुतरा हो जाएगा इसके साथी फ्रेंस कच्चे नारियल से जो पानी निकलता है उस पानी का प्रेयोग आप अपने चेहरे पर टोनर की रूप में कर सकते हैं इससे आप अपने चेहरे पर लगा कर पूरा दिन भी रख सकते हैं तो इस पानी को लगा कर आप अपने चेहरे पर रखिए इससे आपका चेहरा जो है चमकदार बनेगा और आपके चेहरे के जो भी निशान है वो दूर हो जाएंगे तो उमीद करते हैं फ्रेंस कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी वैल के इकन को जरूर अन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए ले कर रहें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं और फ्रेंज अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें